नमस्ते, मैं हूँ आशुतोस और आप देख रहे हैं दिले लड़ाओ भारत ने पाकिस्तानी तगड़ी घेरा बंदी कर दी है आर्थिक तौरबर पहले इसे कमजोर पाकिस्तान को भारत ने आर्थिक मोर्चे पर ही गुरी तरह घेर लिया है एक तो भारत से पाकिस्तान जाने वाले माल की सप्लाई धीरे धीरे ठप होती जा रही है दूसरी तरह पाकिस्तान से माल मंगाने के नए आर्डर करीब परीब बंद हो गए है दोनों देशों के बीच तरह और भारत की ओर से इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा देने से भारत के कारोबारी पाकिस्तान से माल मंगवाने में थिचक रहे है कारोबारी लगातार ऐलान कर रहे हैं ना तो पाकिस्तान को कोई माल बेचेंगे और ना उनसे कुछ खरीदेंगे इससे दोनों देशों के बीच जो भी कारोबार हो रहा था उसमें बड़ी गिरावट दिखने लगी है दोनों देशों के बीच पैदा हुए हालिया तनाओ का बड़ा असर कारोबार पर ही पड़ता दिख रहा है भारत ने पाकिस्तान का मोजट फेवर्ड नेशन का दरजा खत्व कर दिया है और वहां से सामान मंगाने पर आयात शुलक यानी इंपोर्ट ड्यूटी 200 फीसदी तक बढ़ा दी है इससे पाकिस्तान आर्थिक मोर्चे पर बुरी तरह घेटा जा रहा है भारत ने पुलवामा हमले के हवरन बाद उस पर आर्थिक प्रतिबंद लगाने शुरू कर दिये थे साथ साथ देश के कारोबारी खुद भी अपनी तरब से पाकिस्तान के साथ कारोबार बंद करने के पक्ष में है उनका कहिना है कि मौजूदा हालात में पाकिस्तान के साथ कारोबार जारी रखना संभव नहीं है हमारा कौन सा सामान पाकिस्तान जाना बंद हुआ है चीनी, चाय, आयल केक, पेट्रोलियम आयल और कच्ची कपास, सूती धागे, टाय, रबर, डाई, केमिकल जैसे चौदा प्रोडक्ट पाकिस्तान मुख्यतावर पर भेजे जाते हैं यहां से दोनों देशों के बीद सड़क के रास्ते से सबजियों समेट करीब 138 वस्तूओं का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता रहा है पर अब आजादपुर मंडे के कारोबारियों ने पाकिस्तान को कोई माल न भेजने का फैसला लिया है टमाटर व्यापार संग के प्रेजिडेंट अशुक कौशिक ने एकानमिक टैम्स को बताया कि अटारी बागा माल से यहां से रोजाना 75-100 ट्रक टमाटर जाता था पर अब व्यापारियों ने माल न भेजने का फैसला लिया है सबजियों, फलों, कपास, धागे के कारोबारियों ने भी इस माल से बुकिंग बंद कर दी है और कौन सा सामान हमारे यहां आना बंद हुआ है पाकिस्तान से पाकिस्तान भारत को ताजे फल समें 19 सामान मुख तवर भेजता था फलों में अमरूद, आम और अनानास हमारे देश में पाकिस्तान से ही ज्यादा आता था पड़ोसी देश हमारे यहां सीमेंट भी बेचता था 200 फीसदी कर दी है यह फैसला पुल्वामा अटैक के बाद लिया गया दरसल MFN का दर्जा खत्म करते ही भारत सरकार को पाकिस्तानी सामान के आयात पर ड्यूटी बढ़ाने का अधिकार मिल गया इसी के बाद यह ड्यूटी यानि सीमा शुल्क बढ़ा दिया गया किसी बाहरी माज फीसदी टैक्स लगता था अब यह पढ़ाकर 200 फीसदी कर दिया गया है जानकारों के मताबिक यह एक तरह से आयात बैंग जैसा ही है दरसल इतनी ड्यूटी बढ़ जाने के बाद पाकिस्तान से भारत कोई कारोबारी शायद ही कोई माल मंगाए एक लेदर कारोबारी क मताबिक पाकिस्तान से प्रोसेश डिलेदर भारत आता था यह कुछ सस्ता पड़ता था अब जब 200 फीसदी इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ जाने से पाकिस्तान कंपर्टीशन से ही बाहर हो गया है साल 2017-18 में पाकिस्तान से करीब 3482 करोर रुपए का आयात हुआ पर आने वा पारे में आपका क्या कहना है हमको कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो के लिए हमारे एंड्रॉइट आयप को इंस्टाल कर लीजे यूट्यूब चैनल हमारा उसे सब्सक्राइब कर लीजे और पेज उसको लाइक कर लिए शुक्रिया आप